Hello friends, how are you? I think all are good. So Haryana public service commission की साइट पर जब हम चेक करते हैं तो देखो लेक्चरर की, जिसके लिए हमने पहले भी वीडियो बनाई थी, लेक्चरर की ग्रुप बी में वैकेंसीज निकली थी, लेकिन उसमें आपने एक नोटिस था शायद वो नहीं देखा, और उसके साथ जिन्होंने हमारी जो पहले वाली हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की लेक्चरर की पोस्ट के लिए जो वैकेंसी निकली थी, उन सभी के लिए भी हम यहाँ पर आपको जो है प्रोवाइड करवा देंगे वीडियो में कि किस किस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज है। उससे पहले जो एक इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन है जो कि हमने भी आज ही देखा है, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर 11 of 2021 post of lecturer इनके लिए जो है डाला गया है। आप पहले इसको चेक कर लेना ताकि, क्योंकि फॉर्म भी फिल करते हैं, पैसे भी लगते हैं और फिर उसके बाद भी उसकी कोई इम्पोर्टेंस नहीं होती है। तो देखो इसमें साफ डिक्लेयर लिखा हुआ है कि that as per the service rules of these post the academic qualification shall मैंने UG PG acquired through regular mode of study of from a recognized university, यानी कि सिर्फ ये देखो सत्रह बारह को डला हुआ था, ये हमने कल चेक किया कि सिर्फ वो ही इस पोस्ट को अप्लाई कीजिएगा जिन्होंने रेगुलर मोड से पीजी की हुई है। पोस्ट ग्रेजुएशन या अंडर ग्रेजुएशन जो उसमें डिमांड मांगी गई है वो होनी चाहिए आपकी। सत्रह बारह दो हज़ार इक्कीस का ये नोटिफिकेशन है, आप भी चेक कर सकते हो हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की साइट पर, वहाँ पर आपको मिल जाएगा कि जो एडवर्टाइजमेंट में जो वैकेंसीज निकली थी उनके लिए आपके पास रेगुलर मोड की होनी चाहिए। एक बार वैकेंसीज को भी देख लेते हैं जिन्होंने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी है उनको बता दे कि ये हरियाणा में जो लेक्चरर ग्रुप बी के लिए ये पोस्ट निकली हैं, कौन-कौन सी हैं, किस सब्जेक्ट्स की हैं, वो आप एक बार कंफर्म कर लें। वापिस हमें उसी साइट पर जाना होगा और यहाँ पर है ये जी सिलेबस, अगर आप अप्लाई करते हो तो सिलेबस भी यहाँ पर दिया हुआ है। एडवर्टाइजमेंट फॉर ग्रुप, तो ये ग्रुप बी के लिए लेक्चरर के लिए जो वैकेंसीज थी उसके साथ साथ फोरमैन की भी वैकेंसीज निकली थी। सॉरी, ये वही हो गया। ये देखो नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड कर लिया था हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की। डेट ऑफ पब्लिकेशन इसकी दस बारह थी और जो ओपनिंग डेट थी वो थर्टीन और क्लोजिंग डेट है सिक्स जनवरी। तो सिक्स जनवरी से पहले आप अप्लाई कर सकते हो और सेवनटीन जनवरी, वैसे तो इनका ये फॉल्ट है कि भाई तेरह तारीख से स्टार्टिंग हो गई है और सत्रह को नोटिस डाला गया कि ओनली रेगुलर मोड वाले ही इसको क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं।
ये जो है पोस्ट निकली हुई थी lecturer in agriculture engineering, lecturer in architecture, automobile engineering, chemical engineering, civil engineer, computer engineering, ये सभी टेक्निकल फील्ड में है। हमारी तो सिर्फ lecturer in finance, accounts and audit और लेक्चरर इन बिजनेस मैनेजमेंट। और इनकी क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई थी वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखो सभी की मास्टर डिग्री होनी चाहिए फर्स्ट क्लासेस से आपकी। उसके बाद देख लेते हैं लेक्चरर इन, क्योंकि बहुत फ्रेंडों के मैसेज आ रहे थे कि अकाउंट्स और बिजनेस मैनेजमेंट। देखो business management first class master degree in business management, business administration with NET PhD in the subject of business management, business administration, Hindi Sanskrit आपकी होनी चाहिए मैट्रिक और हायर एजुकेशन में। उसके बाद lecturer in finance, accounts and audit के लिए first class master degree in commerce, business administration with NET qualified, यानी कि नेट है आपके पास और आपने कर रखी है एम कॉम तो आप एलिजिबल हो। और उसके साथ आपके पास मैट्रिक या हायर एजुकेशन में हिंदी या संस्कृत में से एक सब्जेक्ट्स होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हो और बिल्कुल करनी चाहिए। वेटिंग रहती है इनकी, लेकिन इसके साथ साथ ये बात भी ध्यान रखना कि जो आपकी रेगुलर मोड में होनी चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री है, स्पेशली मेंशन है। पे स्केल आपका जो रहेगा fifty three thousand one hundred, foreman instruction instructor का रहेगा forty four thousand nine hundred. So thank you so much and please share and subscribe my channels और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए जो कि तैयारी कर रहे हैं ताकि वो भी दे पाए। और लास्ट डेट इसकी आपको पता चल गई होगी और only and only regular base के ही इसको फिल कर सकते हैं, ये ध्यान रखना। और फुल डिटेल थी जो हमने इसकी आपको बता दी थी कि twenty one to forty two years age limit होनी चाहिए। एक बार फीस भी कंफर्म कर लेना, वन थाउजेंड से मेल कैंडिडेट्स की, आ, उसके बाद टू फिफ्टी है female candidates of general category की। तो अगर जनरल कैटेगरी किसी भी कैटेगरी से फीमेल बिलोंग करती है तो उनकी टू फिफ्टी है। और अगर आप ई डब्ल्यू एस से हो, मेल फीमेल कोई भी, उनकी टू फिफ्टी रहेगी। ओनली जनरल के जो मेल है उनकी वन थाउजेंड रहेगी, बाकी की पोस्ट, बाकी की जो फीस है वो टू फिफ्टी रहेगी। और जो पर्सन डिसेबल हैं उनकी कोई फीस नहीं लगेगी। और ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए आप इस नोटिफिकेशन का लिंक ले सकते हैं। हम इसका अगर आपको लिंक चाहिए तो हम लिंक प्रोवाइड करवा देंगे। Thank you so much.